गरीब बहन वर्सिस अमीर भाई ये कहानी रंजना नाम की एक लड़की की है जो अपनी छोटी बहन पीहू के साथ शहर में एक छोटा सा तंबू लगा कर रहती थी अपना और अपनी बहन का पेट पालने के लिए रंजना सिलाई का काम करती थी एक दिन शहर में बहुत तेज बारिश हो रही थी और उस बारिश में भी रंजना सिलाई के काम में लगी हुई थी तभी उसकी छोटी बहन उसके पास आती है और कहती है फीहू थोड़ी देर इंतजार कर लो आज किसी के मेहंदी का फंक्चन है इसलिए मुझे उसके कपड़े जल्द से जल्द कयार करने हैं थोड़ा सबर कर लो फिर मैं तुम्हारे लिए खाना बना दोंगी ठीक है दीडी जल्दी कर लो हाँ पीवो तु चिंता मत कर मैं जल्दी जल्दी ये कपड़े सिल लेती हूँ इन कपड़ों के जो पैसे मिलेंगे उनसे मैं तुझे मैगी बना कर खिलाऊंगी तुझे मैगी बहुत पसंद है ना? हाँ दीदी, मुझे मैगी बहुत पसंद है लेकिन दीदी, हमारे तंबू में तो पानी आ रहा है हाँ आज बारिश बहुत तेज हो रही है ना हमारा हलका सा तंबू इतनी तेज बारिश कहां से सहब आएगा तुम मेरे पीछे बैठ जाओ ये सुनकर पीहू रंजना के पीछे जाकर बैठ जाती है जहांपर जमीन सुखी हुई थी कुछी देर में रंजना कपड़े सिलकर तैयार कर देती है फिर बारिश खतम हो जाने पर महंदी के कपड़े लेने एक लड़की आ जाती है तुमने मेरी बेहन के महंदी का लेंगा अच्छे से सिल्डिया है ना फिटिंग तो अच्छी आईगी ना हाँ आप निश्चिंत रहिए फिटिंग को लिकर आपको कोई परिशानी नहीं होगी मैंने लेंगा बिलकुल नाप से सिला है ठीक है ये लो पैसे पैसे देकर वो लड़की वहां से चली जाती है फिर रंजना उन पैसों से दुकान से मेगी खरीद कर लाती है और चूले पर मेगी बना कर अपनी बेहन को खिलाती है वाओ दीदी मेगी खा कर तो मज़ा आ गया मैंने आपको एक महीने पहले बोला था कि मुझको मेगी खानी है और आप मुझे आज खिला रही हो हम हमेशा ऐसे गरी भी रहेंगे क्या दीदी पीहू फिलहाल तो मैं बस घर चलाने की कोशिश कर रही हूँ देखना वो दिन जरूर आएगा जो मेरे पास धीर सारे पैसे होंगे और मैं बहुत अच्छे स्कूल में तुम्हारा दाखिला करवा दूँगी हम अनात लोगों की जिन्दगी ऐसी ही होती है अगर उस दिन वो हादसा नहीं हुआ होता तो शायद हम लोग इस तरह रोट पर नहीं रह रहे होते मैंगी खाकर पीहू का पेट भर चुगा था इसलिए अब वो सोच आती है और रंजना अपनी सिलाई का काम करने लगती है तबी उसके पास एक परिशान औरत अपनी बेटी का लहंगा लेकर आती है वैसे तो तुम इतनी गरीब हो कि मेरा तुम्हारे पास आने का बिलकुल मन नहीं था लेकिन मेरे पास कोई और चारा भी नहीं था मेरी पडोसर ने बताई कि तुम बहुत अच्छे कपड़े सी लेती हो एक बड़े फैशन डिजाइनर ने मेरी बीटी के लहंगे और ब्लाउस दोनों की फिटिंग खराब कर दी है इसलिए तुम उसे ठीक कर सकती हो तो बताओ पहले आप एक बार मुझे लेंगा दिखा दीजे रंजना के कहने पर वो औरत उसको लेंगा दिखाती है लेंगा दिखने में वाकई बहुत खूबसूरत था रंजना लेंगे को अच्छे से देखती है और कहती है हम आपने सही कहा लेंगे में तो मार्जिन भी नहीं बचा है और ब्लाउस का डिजाइन भी कुछ खास अच्छा नहीं है आप मुझे दो गंटे का समय दीजे मैं अभी ठीक कर दूँगी लेंगा देकर वो औरत वहां से चली जाती है उसके बाद रंजना उस लेंगे को ठीक करने में अपनी पूरी मेहनत लगा देती है दो घंटे बाद जब वो औरत आती है तो रंजना उससे कहती है देखिए मैंने आपकी बेटी का लेंगा बिल्कुल ठीक कर दिया अब ये पहले से भी जादा खुबसुरत दिख रहा है अरे वाँ तुमने तो ये लेंगा पहले से भी जादा खुबसुरत बना दिया है मैं तो बहुत हैरान हूँ मानना पड़ेगा तुम्हारी अंदर बहुत अच्छी दर्ची की कला है मुझे लगा रोड पर हैती हो तो साधारन से कपड़े सिलपाती होगी खेर तुमने मेरी बहुत बड़े चिंता को खतम कर दिया ये लोग पूरे 15,000 रुपे इन्हें रख लो नहीं नहीं मैडम जी आप बहुत ज़्यादा पैसे दे रही है मैंने इतनी मेहनत नहीं की है अच्छा ठीक है लेकिन 10,000 रुपे तो तुम्हें रखना पड़ेगा क्योंकि अगर मैं किसी बड़े डिजाइनर को ये ठीक करने के लिए देती तो वो मुस्से लाखो चार्ज कर लेती वो औरत रंजना को पैसे देकर वहाँ से चली जाती है रंजना पैसे दीख कर अपने मन में सोचने लगती है अच्छा हुआ मुझे पैसे मिल गए मशीन को ठीक करवा लूँगी बहुत दिन से खराब चल रही थी और तेल और धागे भी खरीद लूँगी और मेरी पीहू को थोड़े से कपड़े दिला दूँगी एक ही फ्रॉक पहन कर घूमती रहती है रंजना पैसे पाकर बहुत खुश थी वो अपनी बहन के लिए शॉपिंग करके आती है और अपनी सिलाई मशीन भी ठीक करवा लेती है दीदी आप बहुत अच्छी हो आप में ले इतनी सुन्दर फ्रॉक लेकर आई हो आज मां होती तो आपका हुनर देखकर कितनी खुश हो रही होती पाथ बहुत यादाती है उदास मत थोपी हूँ शयद उनकोर हमारा साथ लिखा ही नहीं था इसी कारण उस हादसे के बाद वो हमसे अलग हो गए वक्त इसी तरह गुजर रहा था और सिलाई करके रंजना अपना घर चला रही थी कम उम्र में ही उसने अपनी जिंदगी में बहुत उतार चड़ाव देख लिये थे एक दिन रंजना के तंबू के सामने से एक बहुत महंगी गाड़ी जा रही थी उस गाड़ी के अंदर एक बहुत अमीर गोविंद नाम का लड़का बैठा हुआ था गाड़ी की रफतार इतनी तेज थी कि उसका बैलन्स खराब हुआ और उसका एक्सिडेंट हो गया गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर की तो मौके पर ही मृत्यू हो गई लेकिन उस गाड़ी में बैठा यूवक जिसका नाम गोविंद था वो बहुत घायल अवस्था में रंजना के तंबू के आगे जाकर गिरा दीदी देखो लगते हैं किसी का एक्सिडेंट हो गया है दीदी वो देखो भईये कितने चोटल अवस्था में पड़े हैं चल पीहू हमें उनकी मदद करनी होगी वरना वो मर जाएंगे रंजना और पीहू आसपास के लोगों की सहायता से गोविंद को अस्पताल में ले जाकर भरती करवा देते हैं और जब तक गोविंद को होश नहीं आता वो दोनों हास्पिटल में ही रहते हैं पूरे 24 गंटे बाद गोविंद को होश आ जाता है तब रंजना और पीहू उससे मिलने जाती है आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने मेरी जान बचा ली वरना आज तो मेरा काम तमाम हो जाता आप ऐसे मत बोलिये इनसानियत के नाते हमारा फर्स था कि हम आपको बचाएं आप हमारे बड़े भाई जैसे हैं हाँ दीदी पता नहीं क्यों इन मेंसे मुझे गोलू भया की जलक आ रही है गोलू नाम सुनकर गोविंद हैरान रह गया क्योंकि गोविंद को घर पर सब गोलू कहकर ही बुलाते थे तुम्हें कैसे पता कि मेरा नाम गोलू है मुझे नहीं पता था कि आपका नाम गोलू है दो सल पहले मैं, मेरे गोलू भाया, मेरी दीदी और मेरी ममी पापा हम सब घूमने गई थे और अचानक से बस में आग लग गई और बहुत अफरा तफरी मच गई ममी पापा की जान तो उसी समय चली गई थी लेकिन मेरे भाया की लाश का कोई पता नहीं चला लोग कहते हैं कि वो खाई में गिर गई थे तब से मैं और दीदी सड़क किनारे तमगू लगा कर रहते हैं पीहू की ये बात सुनकर गोविंद की आखों से आसू आ गए क्योंकि गोविंद ही पीहू का गोलू भाया था बहन मेरी प्यारी चोटी बहन मैं ही तुम्हारा भाई हूँ रंजना मैं मरा नहीं था उस हादसे के बाद मुझे फॉरण अस्पताल ले जाया गया था और जब अस्पताल वालों को ये खबर मिली कि मेरे माता पिता मर चुके हैं तो उन्होंने मुझे अना थाले में डलवा दिया और वहां से मुझे एक फैमिली ने अडॉप्ट कर लिया वो लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं मुझे उमीद है वो तुम्हें भी अपना लेंगे रंजना गोविंद के गले लग जाती है फिर गोविंद अपने हाथ का निशान दिखाता है जो बचपन से ही उसके हाथ पर था ये निशान इस बात का पुकता सबूत है भईया कि आप ही मेरे भईया है तीनों भाई बहन एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश थे जो फिर मलने पर गोविंद दोनों बहनों को अपने साथ अपने घर ले जाता है और अपने माता पिता से उन्हें मिलवाता है माँ, बच्पन में मैजिन दो बहनों की बात आप दोनों से किया करता था वो यही दोनों है, मुझे मेरी बहन मिल गई है मापापा लेकिन बेटा, तोने कैसे यकिन कर लिया, कि ये दोनों तेरी बहन है? हमारा खून का रिष्टा है माँ, हम एक दूसरे को पहचानने में कभी गलती नहीं कर सकते पीहू ने वो सारी बात मुझे बताई जो उस हादसे में हुई थी, जो मेरे और आपके अलावा कोई नहीं जानता था ये तो बहुत خुशी की बात है कि तुम्हें तुम्हारी बहन मिल गई पीहू और रंजना उन दोनों भले इंसान के पैर चूते हैं और उनका आशिरवाद लेकर उन्हें अपने माता पिता स्वीकार करते हैं उस दिन के बाद से तीनों भाई बहन उन दोनों के साथ रहने लगते हैं गोविंद अपनी बहन के लिए एक बूटिक खुलवा देता है जिसमें रंजना जी जान लगा कर काम करती है और अपने पैरों पर खड़ी हो जाती है इस तरह अब वो पूरा परिवार एक साथ अपना जीवन खुशी-खुशी व्यतीत करने लगता है एक गाउ में एक मजदूर रोहनलाल अपनी पतनी शीतल के साथ रहता था वो दोनों दूसरों के खेतों में काम करते थे और उससे जो भी मजदूरी मिलती थी उससे अपना घर चलाते थे एक दिन वो दोनों अपने मालिक रमललाल के सेब के बगीचे में काम कर रहे थे शीतल इस साल फसल बहुत अच्छी हुई है सारे सेब एकदम लाल और खिले-खिले हैं हाँ जी आप सही कह रहे हो मालिक जब इतने स्वादिस्ट और लाल सेब देखेंगे तुम बहुत खुश हो जाएंगे हाँ और हो सकता है मालिक हमसे खुश होकर हमें कुछ इनाम दे दे या हमें थोड़े जादा पैसे दे दे अब चलो तुम जल्दी जल्दी ये सारे सेब को तोड़कर टोकरी में इकठा कर लो मैं बगीचे की सफाई कर देता हूँ मालिक आते ही होंगे उसके बाद दोनों अपना-पना काम करने लगते हैं उतने में ही वहाँ एक चुहा आ जाता है और लाल-लाल सेब देख कर खुश हो जाता है और वो टोकरी में से सेब उठा कर खाने लगता है जब रोहन की नजर चुहे पर पड़ती है तो वो कहता है अरे बगीचे में ये चुहा कहां से आ गया मालिक ने देख लिया तो हम पर बहुत गुस्सा करेंगे हट हट भाग यहां से रोहन चुहे को भगाने लगता है रोहन के भगाने पर थोड़ी देर के लिए वो चुहा भाग जाता है परन्तो थोड़ी देर बाद फिर से वो चुहा वापस आ जाता है और दोबारा से सेब खाने लगता है अरे तुम फिर आ गए लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे ऐसा कहकर रोहन डंडा लेकर उस चुहे के पीछे दोड़ने लगता है रुख जा तु सेब खाएगा अभी बताता हूँ तुझे अब भाग कहा रहा है रुख जा तुझे मैं नहीं चोड़ूँगा रुख कितने सारे सेब खराब हो गए तबी उस खेट का मालिक रमलाल वहां आता है और अपने बगीचे की ऐसी हालत देख कर गुशा होते हुए रोहन से कहता है अरे ये क्या किया तुम दोनों ने तुम लोगों ने मेरा पूरा बगीचा खराब कर दिया अब तुमें आज की कोई मजदूरी नहीं मिलेगी समझे तुमने मेरा नुकसान किया है उसकी भरपाई तुमें चुका नहीं होगी इतना कहकर रमलाल गुसे में वहां से चला जाता है रोहन और शीतल निराश हो जाते हैं रोहन का उदास शहरा देखकर वो चूहा रोहन पर हसने लगता है चूहे को देखकर रोहन को बहुत गुस्ता आता है रुख जा तु हसता है मुझ पर आभी बताता हो तुझे इतना बोलकर रोहन वापस से चूहे को मारने के लिए उसके पीछे भागने लगता है तबी शीतल का ध्यान अपने पती की और जाता है और वो उसको देखकर चिल्ला उड़ती है अच्छा अब तू नहीं बचेगा इतना कहकर रोहन अपना सर जटक कर चुहे को नीचे गिराता है और उस पर अपनी कुलहाडी से हमला करता है वो चुहा तो भाग जाता है परन्तु रोहन को बहुती तेज टन की आवाज सुनाई देती है अरे ये आवाज कैसी थी? रोहन दुबारा से अपनी कुलहाडी उस पर मारता है, वापस से उसे टन की आवाज सुनाई देती है, तभी वहाँ शीतल आती है और तभी शीतल कहती है, लगता है शायद इस जमीन के अंदर कुछ गड़ा है मुझे भी ऐसा ही लगता है, कहीं कोई खजाना तो नहीं, मुझे यहाँ गड़ा करना चाहिए इसके बाद रोहन खुशी-खुशी अपनी कुलहाडी से वहाँ खुदाई करने लगता है थोड़ी देर खुदाई करने के बाद उसमें से एक घड़ा निकलता है घड़ा देखकर दोनों पती-पतनी बहुत खुश हो जाते हैं अरे वाँ, खजाने वाला घड़ा, अब तो हम अमीर हो गए जी अरे रुको शीतल, एक बार खोल कर देखने तो दो रोहन उस घड़े को मिट्टी से बाहर निकालता है, तो देखता है कि वो घड़ा तो बिलकुल खाली है अरे ये घड़ा तो खाली है, लगता है आज का दिन ही खराब है दोनों पती-पतनी निराश होकर वहां बैट जाते हैं, तबी वहां वही चुहा आता है चुहे को देखकर रोहन को बहुत तेज गुस्टा आता है तुझे तो मैं चड़ूंगा नहीं वापस से रोहन चुहे के पीछे भागने लगता है तबी वो चुहा उस घड़े में चलांग लगा लेता है अब बचके कहां जाओगे? जब रोहन उस घड़े के अंदर चुहे को पकड़ने के लिए हाथ अंदर डालता है तबी उस घड़े में से बहुत सारे चुहें बाहर निकलने लगते हैं ये देखकर दोनों पती-पतनी चौक जाते हैं अरे इतने सारे चुहे? अब ये सारे चुहे मिलकर तो सारे से बखा जाएंगे रोहन सर पकड़कर बैट जाता है ये सब आपके वज़े से हो रहा है अगर आप उस चुहे के पीछे नहीं पढ़ते तो आज ये सब नहीं होता अरे पर मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है इस घड़े के अंदर तो एक ही चुहा गया था फिर इतने सारे चुहे कैसे बाहर आए कहीं ये घड़ा कोई जादूई घड़ा तो नहीं है क्या जादूई घड़ा? हाँ मुझे तो ऐसा ही लगता है क्योंकि तुम खुच सोचो कि आखिर ऐसे कैसे हुआ चलो इस बात का पता लगाते हैं कि घड़ा जादूई है या नहीं इसके बाद रोहन एक सेब उस घड़े के अंदर डालता है तबी वो एक सेब बहुत सारे सेब में बदल जाता है ये देखकर दोनों पती-पतनी बहुत खुश हो जाती है अरे ये तो कमाल हो गया इस जादूई घड़े से तो अब हमारी जिन्दगी बदल जाएगी इसके बाद वो दोनों जादूई घड़ा लेकर खुशी-खुशी अपने घर पहुँच जाती है घर पहुचकर रोहन उसमें एक सोका नोट डालता है वो सोका एक नोट बहुत सारे नोटों में बदल जाता है उसके बाद रोहन कुश पैसे लेकर अपने मालिक रमलाल के घर पहुचता है और उसे देते हुए कहता है ये लो आपके नुकसान के पैसे और अब मुझे आपकी नौकरी की कोई जरूरत नहीं इतना कहकर खुशी खुशी रोहन वहां से चला जाता है रोहन को इतना खुश देखकर और उसके पास पैसा देखकर रमलाल असमंजस में पढ़ जाता है अरे इस रोहन के पास इतना पैसा कहां से आया और ये बड़ा खुश भी लग रहा है कुछ तो गड़बड है मुझे पता लगाना होगा उसी रात रमलाल रोहन के घर जाता है और उसके खिड़की से छुप छुप कर घर का हाल देखने लगता है रोहन और उसके पतनी शीतल उसमें पैसे डाल कर बहुत सारे पैसे प्राप्त कर रहे थे यह देखकर रमलाल चौक जाता है और कहता है अरे वाह, ये तो बहुत ही कमाल की चीज़ है अब ये घड़ा मुझे चाहिए इस घड़े से मैं इस दुनिया का सबसे अमीर इनसान बन सकता हूँ रमलाल रोहन के घर के अंदर आता है और रोहन से कहता है इतना बोलकर रमलाल वो घड़ा लेकर अपने घर आ जाता है रोहन और शीतल एक बार फिर से निराश हो जाते हैं रमलाल अपने घर आकर अपने सारी हीरे और जवारात उस घड़े में डाल कर कई गुना बढ़ा लेता है अरे वा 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 अब तो मैं इस दुनिया का सबसे अमीर इंसान बन चुका हूँ परन तो आखिर इस घड़े में ऐसा है क्या? मुझे इस घड़े के अंदर जाक कर देखना चाहिए रमलाल अपनी मुंडी घड़े में डाल कर अंदर जाकने लगता है अरे अंदर से तो ये घड़ा बिलकुल मामूली घड़े के जैसा लग रहा है खैर कोई बात नहीं तब ही रमलाल देखता है कि उस घड़े में से बहुत सारे उसकी हमशकल बाहर निकल रहे हैं अरे ये क्या मेरे इतने सारे हमशकल रमलाल अपने इतने सारे हमशकल देख कर चौक जाता है और जो जो रमलाल बोलता वो वो उनके हमशकल भी बोलती हे भगवान ये क्या हो गया अरे तुम लोग मेरी नकल क्यों उतार रहे हो अरे तुम लोग मेरी नकल क्यों उतार रहे हो चुप चाप चले जाओ यहां से यहां मैं असली हूँ, तुम सब नकली हो यहां से अरे मेरी नकल करना बंद करो भाई रमन लाल समझ जाता है कि जैसा जैसा वो करेगा वैसा वैसा ये हमशकल भी करेंगे इसके बाद रमन लाल पैर उठाकर नाचने लगता है सारे हमशकल भी नाचने लगते हैं फिर वो अपने घर से बाहर निकलता है सारे हमशकल भी घर से बाहर निकलते हैं फिर वो अपने घर का चक्कर लगाता है सारे हमशकल भी उसके पीछे-पीछे घर का चक्कर लगाते हैं फिर वो वापस अपने गेड के पास आकर थोड़ी देड के लिए रुख जाता है सबी रुख जाते हैं फिर वो भागकर अपने घर के अंदर आकर घर का दर्वाजा बंद कर लेता है और खुश होता है कैसे उल्लू बनाया अपने सारे हमशकल को देख कर रमलाल अपने मन में सोचता है ए भगवान लगता है ये हमशकल मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे अब मैं क्या करूँ? मैंने क्यूं उससे ये घड़ा ले लिया? अच्छा खासा अपनी जिन्दी की जी रहा था मैं अपने इतने सारे हमशकल के साथ नहीं जी सकता ए भगवान मेरी मदद करो तबी उस घड़े में से आवाज आती है रमलाल मुझे खुशी है कि तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास है अगर तुम अपनी भलाई चाहते हो तो तुम मुझे वापस मेरे मालिक के पास छोड़ आओ वरना तुम्हारे ये हमशकल तुम्हें पागल कर देंगे मुझे मेरी गलती का एहसास है मैं अभी घड़ा रोहन को वापस करके आता हूँ रमलाल जल्दी से वो घड़ा लेकर रोहन के घर पहुचता है उसके पीछे पीछे उसके हमशकल भी आ गए ये देखकर रोहन और उसकी पतनी आश्यरे चकित रह जाती है अरे मालिक आप इतने सारे हो गए अरे अरे रोहन भाई अभी ये सवाल जवाब का वक्त नहीं है पहले तुम अपना ये घड़ा पकड़ो इसे तुम ही रखो मुझे नहीं चाहिए घड़ा और मुझे माफ कर दो और किरप्या कर इस बला को ठीक करो मालिक पर मैं ये कैसे ठीक करूँ घड़े की बात सुनकर रोहन घड़े को आदेश देता है कि वो सारे हमशकल को गायब कर दे रोहन के इतना बोलते ही वहाँ से सारे हमशकल गायब हो जाता है और फिर रमलाल के जान में जान आती है वो रोहन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता है और उसे अपनी की की माफी मांगता है और वहां से चला जाता है रोहन वापस अपना जादुई घड़ा पाकर बहुत खुश होता है और अपनी पतनी के साथ खुशी-खुशी एक अच्छा और खुशाल जीवन व्यतीत करता है नीले आँखो वाली बदसूरत सिंड्रेला परी बहुत समय पहली की बात है परी लोग की दुनिया में फ्लोरा नाम की रानी परी रहती थी रानी परी की एक बेटी थी सेलिना सलिना बहुत ही खुपसूरत थी अपने लाल बालो और हरी आखो पर सलिना को बहुत घमंड था सलिना परी मां की परियों के साथ जादतर वक्त परी लोग के बगीचे में बिता दी थी सभी परियां उसकी सुन्दर्ता की अक्सर तारीफ करती थी सेलिना परी को अपनी सुन्दरता की तारिफ सुनना बेहत पसंद था गुजरते वक्त के साथ सेलिना परी का घमंड भी बढ़ता चला गया अब वो सीधी मुग किसी से बात तक नहीं किया करती रानी परी फ्लोरा अपनी बीटी सेलिना के इस मरताफ से बहुत दुखी रहती और उसे खुब समझाती लेकिन सेलिना परी सभी बातों को अंसुना कर अपनी घमंड में चूर रहती एक दिन की बात है रानी परी फ्लोरा बगीचे में टहर रही थी तबी उनकी नजर बगीचे में लगे आकरशक नीले फूलों पर गई उन नीले फूलों को देखकर रानी परी बोली ओह कितने सुन्दर फूल है काश मेरी एक बीटी होती जिसकी नीली आखे हो और वो दिल की बहुती सुन्दर हो हे पर्यों की राजमाता मेरी विंती सुन्लो रानी परी फ्लोरा के इतना बोलती ही एक चमतकार हुआ और तेज रोशने के साथ उनकी गोद में एक नीली आखो वाली नन्ही से परी प्रकट हो गई जिसे देख रानी परी बोली पर्यों की राजमाता ने मेरी पुकार सुन ली मेरी बच्चे कितने सुन्दर है नीली आखे और सुनहरे बाल तुम कितने प्यारी हो मैं तुम्हारा नाम रखती हूँ सिंड्रेला तुम बिलकुल उन नीले फूलों की तरह सुन्दर और कोमल हो सिंड्रेला परी का दिल बहुत अच्छा था और वो बहुत प्यारी थी वो अपनी बहन सेलिना परी से बिलकुल अलग थी सिंड्रेला परी अपनी रानी मा का बहुत ख्याल रखती थी उसे अपनी बड़ी बहन से भी बहुत प्यार था पर सैलिना परी के मन में सिंड्रेला के लिए जरा सा भी प्यार नहीं था वो सिंड्रेला परी की खुबसूरती से बहुत ही जलती थी सैलिना परी हमेशा इस बात का ध्यान रखती थी कि सिंड्रेला परी कभी भी महल से बाहर ना जाए ताकि कोई भी सिंड्रेला परी की खुबसूरती ना देख पाई इसलिए वो सिंड्रेला परी को बाहर जाने से रोका करती और उससे हमेशा जूट बोलती तुम कभी महल से बाहर कदम मत रखना क्योंकि तुम्हें पता नहीं अगर तुम बाहर चाओगी तो लोग तुम पर काला जादू कर दिंगे सिंड्रेला परी अपने बहन की हर बात मानती थी वो वही करती जो वो कहती थी रानी परी फ्लोरा भी यही चाहती थी कि सिंड्रेला परी महल से बाहर ना चाए क्योंकि उन्हें डर था कि कहीं सिंड्रेला परी भी सलिना परी की तरह घमंडी ना बन चाए एक दिन की बात है सिंड्रेला परी राज महल के बगीचे में खिर रही थी तबी उसने एक प्यारी सी तितली को बगीचे में उड़ते हुए देखा वाओ, कितनी प्यारी तितली है मैंने इससे पहले इतने खुबसूरत तितली कभी नहीं देखी ये कहते हुए सिंड्रेला उस तितली का पीछा करने लगी वो आकरशक तितली की खुबसूरती में इतना खो गई कि उसे पता ही नहीं चला कि वो कब परी महल से बाहर दूर निकल गई लेकिन कुछ ही पल में वो तितली गायब हो गई अरे वो तितली कहा गई अभी तो यहीं थी सिंड्रेला परी जहां वहां हैराने से उस तितली को ढूंडी रही थी कि तभी परी लोग की परियों ने सिंड्रेला परी को चारो और से घिर लिया और उसकी खुबसूरती की तारिफ करने लगे ये देख सिंड्रेला परी घबरा गई मुझे महल वापस लोट जाना चाहिए मा मेरे इंतजार कर रही होगी ये कहते हुए सिंड्रेला परी महल की और जाने लगी लेकिन सिंड्रेला परी महल जाने का रास्ता भूल गई और गलत इशा की और जा पहुँची वो बहुत डरी हुई थी क्योंकि वो एक सुनसान जंगल में पहुँच गई वो जल्णबाजी में अपने कदम बढ़ा रही थी कि तभी अचानक वो एक गहरे सुरंग में जा गिरी आँ! कोई बचाओ मुझे! लेकिन उस जंगल में उसके मदद करने वाला कोई नहीं था वो इतना गहरा सुरंग था कि वो नीचे और नीचे जाती रही वो मदद के लिए चिलाती रही लेकिन कुछ दिर बाद वो बेहोश हो गई और जब उसे होश आया तो उसने देखा कि वो ऐसी जगा थी जहां अजीब किस्म के पिड़ पोधे और फूल दिखाई दे रहे थे सिंड्रेला परी उस अजीब जगा में इधर उधर भटक रही थी कि तबी उसे एक खुबसुरत हवेली दिखाई दी जहां सुमोना नाम की एक बुरी जादुगर्णी रह दी थी सिंड्रेला परी घबराते हुए हवेली के अंदर दाखिल होने ही वाली थी कि तबी सुमोना जादुगर्णी उसके सामने प्रकट हुई और बोली कौन हो तुम वही रुख जाओ मैं मेरा नाम सिंड्रेला परी है मैं दरसल एक गहरी सुरंग में गिर गई थी और यहां पहुँच गई मैं वापस अपने महल जाना चाहती हूँ सिंड्रेला परी की मात सुन जादुगर्णी सुमोना मन ही मन में सोचने लगी कि उसे मुफ्त में एक नोकरानी मिल जाएगी फिर वो बोली ठेक है तुम कुछ दिन मेरे यहां काम करो अगर मुझे तुम्हारा काम अच्छा लगा तो मैं तुम्हें वापस परी महल भेजने में तुम्हारी मदद करूँगी अच्छ ठीक है मुझे आपकी बात मंजूर है पर मेरी एक और शर्त भी है वो यह है कि तुम्हें यहां एक बदसुरत लड़की बन कर रहना होगा क्योंकि कोई भी खुबसुरत चीज मैं अपने बेटे के नस्दिक नहीं आने दूँगी क्योंकि उसे उससे प्यार हो जाएगा और वो मुझे छोड़ देगा लेकिन रात को मेरे बेटे के सोजाने के बाद तुम अपने असली रूप में वापस आ जाओगी ये सन सिंड्रेला पर ही थोड़ा हिचके चाई और जादू गर्णी के बाद मान गई फिर जादू गर्णी ने उस पर काला जादू किया और वो देखते ही देखते नीली आँखो वाली बदसुरत लड़की में बदल गई अब यहां खड़ी क्यों हो जाओ और जाकर मेरे बेटे का कमरा साफ करो सिंड्रेला ने हाँ में सेर हिलाया और जैसे ही वो महल के अंदर गई तब उसने खाने की टेबल पर एक सुन्दर नोजवान को खाना खाते हुए देखा सिंड्रेला वहां रुकी और उसे देखने लगी तब ही वहां अचानक से जादू गर्णी सुमोना प्रकट हुई और सिंड्रेला से बोली तुम यहां खड़ी खड़ी क्या कर रही हो तुम्हें मैंने मेरे बेटे की कमरी की सफाई करने के लिए कहा था पर आप यहां अचानक कैसे आप तो हवेली के बाहर थी ना लगता है तुम भूल गई मैं जादू गर्णी हूँ मैं कहीं भी आ जा सकती हूँ और यह मेरा बेटा विराट है अब जाओ यहां से और जाकर जो काम कहा है वो करो जी जादू गर्णी जा रही हूँ जब सिंड्रेला कमरे में जा रही थी तब उसने उन दोनों की बाते सुन ली मा क्या मैं कल बाहर घुमने जा सकता हूँ मैं सच में बाहर की दुनिया देखना चाहता हूँ नहीं बेटा मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती मुझे डर है अगर तुम बाहर गए तो तुम मुझे छोड़ दोगे अगले कुछ दिन सिंड्रेला ने जादुगर्णी सुमोना के घर में एक नौकरानी की तरह काम किया धीरे धीरे वो विराट के और आकरशित हो गई और मनी मन उसे पसंद करने लगी वो सारा दिन पर जादुगर्णी के बेटे विराट के बारे में सोचती रहती जादुगर्णी का बेटा कितना सुन्दर है काश मैं उसे अपने हाथों से एक खुबसुरत फूलों की माला दे पाती ऐसा सोचके सिंड्रेला ने एक दिन बगीचे में जाकर रंग बिरंगे फूलों की एक माला बनाई और रात होने का इंतिजार करने लगी रात को जादू गिर्णी सुमोना के सो जाने के बाद सिंड्रेला अपने असली रूप में आकर फूलो की माला लिये चुपचा विराट के कमरे में दाखिल हुई फिर फूलो की माला विराट के तके के पास रख उसे निहारने लगी और फिर चुपचा वहाँ से चली गई परी को देखा उसने मुझे फूलो की माला दी थी ये कहते हुए विराट के नजर तके के पास रखी फूलो की माला पर गई उन फूलो की माला को देख विराट ने कहा ओह इसका मतला वो सपना नहीं था वो सच मुझ की परी थी मैं अभी जाकर नेली आँखो वाली परी को ढूंडूंगा जिसने मुझे ये सुन्दर माला दी है इतना बोलकर विराट अपनी जादूगर्णी मा को बिना बताए चप चप घोड़े पर सवार हुआ और नीली आँखो वाली परी को ढूंड़ने के लिए पहली बार हवेली के बाहर कदम रखा काफी दूर चलने के बाद वो मन ही मन बोला विराट अपने सपनों की राजकुमारी नीली आँखो वाली परी को ढूंड़ने काफी दूर निकल गया दूसरी और सिंड्रेला ने विराट को हवेली से निकलते देख लिया था वो भी विराट का पीछा करते करते जंगल से दूर नदी किनारे जा पहुंचे इत्ति फाक से सेलिना परी नदी किनारे अकेले ही पानी में अपने छवी निहार रही थी अपनी बहन सेलिना को देख सिंड्रेला फोरन उसके पास गई और बोली मेरी प्यारी बहन अच्छा हुआ तुम मुझे मिल गई मैं सिंड्रेला हूँ क्या कहा तुम सिंड्रेला हो पर तुम इतने बसूरत कैसे हो गई ये सब चादू गिर्णे के काले जादू के वज़े से हुआ है प्लीज इस काले जादू को तोड़ दो सलिना अपने बहन सिंड्रेला को एक बसूरत लड़की में देखकर बहुत खुश थी क्योंकि वो इस दुनिया की सबसे खुबसूरत परी बनकर रहना चाहती थी वो बोली मैं तुम्हारी मदद क्यों करूँ जाओ यहां से मेरी प्यारी बेहन प्लीज मेरी मदद करो मुझे रानी मा की पास ले चलो सेलिना ने गुसे से सिंड्रेला को जोर का धक्का दिया और वो दूर जा गिरी तबी अचानक विराट वहां आपहुचा और सिंड्रेला का हाथ थामते हुए कहा क्या तुम ठीक हो तुम्हें कहीं चोड तो नहीं लगी विराट के छूते ही सिंड्रेला परी काले जादू से आजाद हो गई और वो अपने असली रूप में वापस आ गई अपने सपनों की नीली आखो वाली परी को देखकर उसे अपनी आखो पर विश्वास नहीं हुआ अरे तुम तो हवेली में काम करने वाली नोकरानी थी ना तुम परी में कैसे बदल गई मैं वाकई में एक परी ही हूँ दरसल तुमारी जादू गिर्णी मा ने अपने काले जादू से मुझे एक बदसुरत लड़की में बदल दिया था क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि कोई भी खुपसरत चीस तुमारे करीब आए ये कहते हुए सिंड्रेला ने विराट को सारी बात बताई ये सबसुन विराट हैरान रह गया और दुखी होते हुए बोला मेरी मा ऐसा कैसे कर सकती है मैं उन्हें कभी माफ ने करूँगा माना कि तुम्हें बुरा लग रहा है लेकिन तुम तभी खुश रह सकोगी जब तुम उन्हें माफ कर दोगी सिंड्रेला को पहले जैसा खुपसरत देख नदी किनारे खड़ी सलिना गुसे से तिल मिला गई तबी अचानक उसका संतुलन बिगडा और वो नदी में जागिरी और डूबने लगी अपने बहन को मुसेबत में देख सिंड्रेला नदी में कूद गई और सलिना को डूबने से बचा लिया सलिना पुरी को अपने किये पर बहुत अफ्सोस हुआ और उसने रोते हुए सिंड्रेला से माफी मांगी तब सिंड्रेला बोली मुझे पता है मेरी प्यारी बहन सेलिना तुम्हारे दिल के कोने में मेरी लिए बहुत प्यार चुपा है मैं जानती हूँ मेरी बहन दुनिया के सबसे प्यारी बहन है ओह मेरी प्यारी बहन मैं अपने खुबसूरती के घमण में इतनी चूर हो गई थी कि तुमसे हमेशा जलती रही मुझे माफ कर दो मेरी बहन ये कहते हुए सेलिना ने सिंड्रेला को गले से लगा लिया इस तरह दोनों बहने एक हो गई और वहीं विराट ने भी हवेली लोटकर अपनी मा से बात की जादू गर्नी सुमोना को भी अपने के पर पच्टावा हुआ और उसने भी अपने बेटे से माफी मांगी कोई बात नहीं मा मेरे दिल में हमेशा आप के लिए प्यार रहेगा इस तरह सब कुछ ठीक हो गया फिर विराट और सिंड्रेला परी ने एक दूसरे को अपने दिल का हाल बताया और बड़ी ही धूमधाम से दोनों की शादी हो गई दूसरी तरफ सलिना परी का स्वभाव बिलकुल बदल गया वो अब सबसे प्यार से बाते करने लगी थी और वही रानी परी फ्लोरा को अपनी दोनों बीटियों पर बहुत गर्व महसूस हो रहा था तो देखा दोस्तों आपने हमें कभी भी खुबसूरती पर घमर नहीं करना चाहिए अगर दिल अच्छा होगा तो आप सबको खुबसूरत लगोगे